Hello friends, welcome to CS Centre. एक काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस में, जो हमारे काफ़ी broader perspective point of view से इम्पोर्टेंट है और हमारा एक प्रोस्पेक्टिव या फिर ओपिनियन क्लियर करेगा ये आर्टिकल। जो राइटर हैं इसको लिखने वाले ये सी राजा मोहन सर है। काफ़ी इनका इम्पोर्टेंट आर्टिकल होता है एशिया के कॉन्टेक्स्ट को लेकर के। ये इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल बहुत लिखते हैं और इनका एशिया सेंट्रिक होता है और इंडिया का उसमें एक पॉजिटिव निगेटिव या फिर इस तरह से इंडिया के इंटरेस्ट में चीज़ें खोजने की और तराशने की कोशिश करते हैं। जो ये आर्टिकल है इसमें ब्रिक्स का कॉन्टेक्स्ट ले रहे हैं। इस समय हमेशा हर एक न्यूज में वो एक ना दो आर्टिकल जरूर आ रहे हैं ब्रिक्स के कॉन्टेक्स्ट में कि ब्रिक्स का ऑर्गेनाइजेशन या 15 meeting of the annual meeting of the BRICS, जो ब्रिक्स को फुल फॉर्म कहते हैं Brazil, Russia, India, China, South Africa. ये ब्रिक्स जो कंट्री है पांच कंट्रियों का एक समूह है। इसका भी मीटिंग जो जोहान्सबर्ग में चल रहा है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और जी जिनपिंग जो चाइना के प्रेसिडेंट है वो जो है कि वहाँ पे विजिट किए हैं और रसिया के जो पुतिन मिनिस्टर प्रेसिडेंट है वो विजिट नहीं किए हैं। इस आर्टिकल में जनरली 4 से 5 पॉइंट ये प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। 4 से 5 पॉइंट क्या है, मैं पहले सबसे पहले मैं नोटिस यहाँ करूंगा, लिखूंगा। सबसे पहला पॉइंट ये मार्क करना चाहते हैं जो ब्रिक्स है, ब्रिक्स वर्सेस आप नैम लीजिए। एक सेकेंड, मैं थोड़ा सा यहाँ पे मिस कर गया एक वर्ड। यहाँ पे ब्रिक्स फिर से हम लिख देते हैं पूरा, इसको डिलीट करके, ठीक है। ये ब्रिक्स, ब्रिक्स वर्सेस ये कर रहे हैं नैम। दूसरा global south versus global north की बात कर रहे हैं। और तीसरा एक तरफ ये कह रहे हैं चाइना एंड रसिया, रसिया जो ब्रिक्स को, ब्रिक्स को इस डायरेक्शन में मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं कि वहां पे ये वेस्टर्न कंट्री को डोमेन या फिर काउंटर कर सके। दूसरी तरफ इसी में ब्रिक्स में ही इंडिया, इंडिया का रोल कैसे ये प्ले कर सकता है इंडिया। इसके बाद जो चौथा पॉइंट इसमें आ रहा है यूएसए को लेकर के, यूएसए या बोल सकते हो क्वाड, वेस्टर्न कंट्री को चार से पांच पॉइंट पे प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मैं ले चलूंगा आप लोगों को बैकग्राउंड बताऊंगा, क्योंकि पहला पॉइंट हमें प्रूफ करना है, ये कहना क्या चाहते हैं। हेडिंग में देख रहे हैं one principal objective of non alignment movement, जिसको हम हिंदी में कहते हैं गुट निरपेक्ष आंदोलन। ठीक है, जो इसका एक प्रिंसिपल था वो प्रिंसिपल ये था, stay away from the rival power bloc. अब बताते हैं हम आपको मित्रों, जब हम 1947 में इंडिपेंडेंस पाए और इसी के दरमियान डीकोलोनाइजेशन, कोलोनाइजेशन या जो है कि उपनिवेशवाद का कम होना, या जो उपनिवेशवाद या फिर जो कॉलोनी थी वो जो है कि अब धीरे धीरे आज़ाद या इंडिपेंडेंस हो रही थी, राइट। तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में ये कह रहे हैं 1947 के बाद जो आर्टिकल में बताया जा रहा है, डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट बताना, मैं बैकग्राउंड लेकर के कर रहा हूं। जब 1945 के आसपास world war second, world war second जो है खत्म होता है और 1949 में इंडिया इंडिपेंडेंस होता है और 45 के आसपास से ही बोल सकते हो आप कोल्ड, कोल्ड वार स्टार्ट हो गया। अब कोल्ड वार क्या था ये हमें समझना है अब यहाँ पे कि कोल्ड वार क्या था और क्या है। कोल्ड वार एक ऐसा वार छिड़ा था जिसको हम कहते हैं प्रॉक्सी। क्या कहते हैं? प्रॉक्सी वार। प्रॉक्सी वार का मीनिंग ये होता है कोई ओपन वार नहीं हुआ था कि भैया बंदूक तोप मिसाइल लेकर के लड़ाई और जान वाले, बस ये आइडियोलॉजिकल बेसिस पे हो रहा था। इस पे आइडियोलॉजिकल, आइडियोलॉजिकल बेसिस पे वार चल रहा था। तो आपके दिमाग में आएगा भैया किसके, बता रहा हूं अभी। जब 1947 में डिक्लाइन होने लगा, डिक्लोनाइज होना, तो जो ब्रिटेन था, ब्रिटेन पूरी तरह से कमजोर हो गया और इसके इकोनॉमिक, पॉलिटिकल और वर्ल्ड पे सिनेरियो पूरी तरह से खत्म होने लगा। वर्चस्व, जिस देश में कभी सूर्यास्त नहीं होता था, सनसेट नहीं होता था, अब उस देश का पतन या डिक्लाइन शुरू हो गया था। और 1969 तक आते आते जब स्वेज क्राइसिस हुई तब पूरी तरह से खत्म हो गया। और इसी के दरमियान या बोल सकते हो आप 19, मैं यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड लूंगा फिर, सेवनटीन और इसी के दरमियान बोल सकते हो नाइनटीन सेंचुरी में एडी में दो चीज़ें हुई। सेवनटीन में यूएसएसआर का सोशलिज्म, सोशलिस्ट रिवोल्यूशन, अब सोशलिज्म का जो रिवोल्यूशन हुआ इसको रशियन रिवोल्यूशन के नाम से जाना जाने लगा, रशियन रि-, रिवोल्यूशन, ठीक है। और इसकी वजह से यूएसएसआर जब वर्ल्ड वार सेकेंड में इंक्लूड था ये निकल गया था, और इसी के समय यूएसए एक वर्ल्ड पावर के रूप में इकोनॉमिकली जो कि इमर्ज हो रहा था, और यूएसए एक कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म को रिप्रेजेंट करने लगा। किसको? कैपिटलिज्म, जिसको कहते हैं पूंजीवाद, और सोशलिज्म को रसिया, सोशलिज्म को, को रसिया। जो 1917 का रिवोल्यूशन हुआ, सोशलिस्ट रिवोल्यूशन या रसिया रिवोल्यूशन, इससे रसिया सोशलिज्म का नेता बनकर के उभरा। और इसी दरमियान जो कि यूएस भी इमर्ज हो रहा था, क्या हो गया था लगभग। लेकिन 1929, इसमें 1929 में मित्रों एक ग्रेट, ग्रेट इकोनॉमी, इकोनॉमिक क्राइसिस हुई, ठीक है। 1929 में ग्रेट इकोनॉमी हुई, ग्रेट इकोनॉमिक क्राइसिस हुई वर्ल्ड में, जिसका नतीजा ये देखने को मिला कैपिटलिज्म या फिर कैपिटलिस्ट, कैपिटलिस्ट जो इकोनॉमिक्स थी, इकोनॉमिक्स थी पूरी तरह से कोलैप्स, कोलैप्स मतलब खत्म होने के कगार पे आ गई थी। और नतीजा ये आया था, एक सेकेंड, नतीजा हमें ये देखने को मिला कि जो डॉलर या फिर बोल सकते करेंसी, करेंसी यहाँ पे हम वर्ड यूज कर रहे हैं, करेंसी का मतलब जो कि हर देश की मुद्रा जो होती है वो क्रैश हो गई, मतलब इसकी वैल्यू इतनी कम हो गई कि लोग टोकरी में बोलता जाता, बोला जाता था कि टोकरी में पैसे भर के ले जाते थे और पॉकेट में सामान लेकर के आते थे। और इससे इकोनॉमिक जो कैपिटलिस्ट टाइप की इकोनॉमिक से बहुत धक्का लगा। और रसिया अपने आप को एक नेता के रूप में प्रूव कर दिया, साबित कर दिया कि सोशलिज्म जो हमारे यहाँ है वो बेस्ट है और ये पूरे देश के लिए नहीं पूरे वर्ल्ड के लिए एक मिसाल बनकर के कायम होगा।
लेकिन कहते हैं कि ब्राह्मणवाद, पूंजीवाद कभी खत्म नहीं हो सकता। कैपिटलिस्ट ने, कैपिटलिज्म ने अपने आप को रिफॉर्म किया, डिमांड, डिमांड के अनुसार अपने आप को फिर रिकंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्ट किया और फिर ये इमर्ज हुआ, इमर्ज हुआ। और जैसे ही 1940 के डिकेड में जा करके ब्रिटेन, ब्रिटेन का डिक्लानाइजेशन होने लगा, यूएसए कैपिटलिज्म का, कैपिटलिज्म का एक लीडर बनकर के निकला। और इसमें जब डिकोलोनाइज होने लगे पूरे वर्ल्ड, तो यूएसए ने अपना दांव खेला और विश्व को एक पूंजीवाद का बदला रूप दिखाने लगा, कहा ये बेस्ट है। लेकिन 1947 में दोस्तों जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ और भी कंट्री इंडिपेंडेंट होने लगी, और इसी के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट एक निकल करके आ गया 1945 में। जैसे वर्ल्ड वार अगर खत्म हुआ उसके बाद हुआ ये कि कॉन्फ्लिक्ट जो निकला, कॉन्फ्लिक्ट या विवाद निकला जो किनके किनके बीच में निकल करके आया, टकराने लगा। ये दो पावर निकली फिर यहाँ से, दो पावर पहले से ही थी पसारे हुए पैर, लेकिन जब डिक्लाइन होने लगा ब्रिटेन, तो यूएसए और यूएसएसआर ने अपने आप को आगे प्रमोट किया कि हम पूरे विश्व पे फिर अब राज करेंगे, ब्रिटेन का टाइम खत्म, कहते हैं ना अपना भी टाइम आएगा। यहां से कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म को रिप्रेजेंट करने लगा कौन? यूएसए और सोशलिज्म, एक सेकेंड, सोशलिज्म को रिप्रेजेंट करने लगा यूएसएसआर। अब अनुमान लगाइए आप, पूरा विश्व दो धड़ों में बट गया, एक ये और एक ये, और इन्हीं के बीच में से एक निकला था कौन? इन्हीं के समय से एक कौन निकला था, इसको हम सेकेंड, एक सेकेंड यहाँ पे लाल कलर से ही रेड कलर से ही लिखते हैं, फर्स्ट आप बोल सकते हो यहाँ पे इसको फर्स्ट वर्ल्ड, वर्ल्ड और सेकेंड वर्ल्ड, सेकेंड वर्ल्ड। अब यहाँ पे जो तीसरा वर्ड निकल करके आया, थर्ड वर्ल्ड, थर्ड वर्ल्ड ये हो गया जो डीकोलोनाइज या न्यू इंडिपेंडेंट या फिर नए नए जो स्वतंत्र हुए देश थे वो निकल करके आए, जिसको थर्ड वर्ल्ड या फिर बोल सकते हो डीकोलोनाइज कंट्री या फिर बोल सकते हो डेवलपिंग, डेवलपिंग या फिर बोल सकते हो डी कोलोनाइज्ड कंट्री, ठीक है, डीकोलोनाइज कंट्री निकले। और इसमें मित्रों मैं बताऊं सबसे ज्यादा जो रोल प्ले किया इंडिया किया, इंडोनेशिया किया, मलेशिया, मले जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री थे। अब इसी के दरमियान मैं एक चीज और थोड़ा सा यहाँ पे करूंगा आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ओके ठीक है, यहाँ पे ओके, एक सेकेंड एक सेकेंड थोड़ा सा हमें टाइम दे दीजिए, ठीक है। इसी के दरमियान कुछ ऐसा देखने को मिला, ठीक है, थोड़ा सा ब्लर कर रहा होगा, अब ठीक हो जाएगा, ठीक है, अब ठीक है, राइट। अब इसी के दरमियान एक ऑर्गेनाइजेशन निकला, ऑर्गेनाइजेशन निकला जिसको हम कहते हैं नैम। इनका यह था कि हम किसी भी गुट में, चाहे ये फर्स्ट वर्ल्ड रहा हो चाहे सेकेंड वर्ल्ड, किसी में हम अपने आप को इन्वॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट को आप बोल सकते हो वैसे कंट्री जो नए नए इंडिपेंडेंट हुए थे वो इसके मेंबर बने, रिप्रेजेंट करने के लिए इंडोनेशिया और बोल सकते हो आप वियतनाम, या फिर ये बोल सकते हो वियतनाम नहीं लेकिन जो है कि, अ, इंडिया मेजर थे। और इसी से जब आगे बढ़ा सिस्टम दोस्तों, दोस्तों तो यूएसए ने कहा, यहाँ पे देखिए यूएसए कहा अगर हमारे साथ आप लोग नहीं हैं तो हम समझेंगे कि आप यूएसएसआर के साथ हो। यूएसएसआर ने कहा ठीक है, आप अलग रहना चाहते हैं अलग रहिए, रिप्रेजेंट करिए। और ये थर्ड वर्ल्ड का एक न्यू डाल दी गई और इसको due course of the time अच्छा इंपॉर्टेंस मिला। लेकिन इन द कॉन्टेक्स्ट अब जब हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में आए, ट्वेंटी फर्स्ट एडी में आए जब, तब इसका इंपॉर्टेंस थोड़ा सा कम होने लगा, कुछ और इंटरनल पॉलिटिकल आइडियोलॉजी की वजह से, कुछ इंटरनेशनल सिनेरियो जब चेंज होने लगा उसके कॉन्टेक्स्ट में हमने कहा यहाँ पे एक सबसे बड़ा जो नैम का ऑब्जेक्टिव था कि इन दोनों गुटों में से अपने आप को अलग करना। आर्टिकल में भी यही कह रहे हैं कि जो एक ऑब्जेक्टिव मेजर था नैम का, वो ये था कि अपने आप को दोनों वर्ल्ड से अलग एक वर्ल्ड इस्टेब्लिशमेंट करना। लेकिन अब यहीं से इसका एक्सटेंशन या फिर इसको लिंक करने का या सेपरेट करने का कोशिश कर रहे हैं सी राजा मोहन सर, किससे? ब्रिक्स से।
ब्रिक। अब कैसे अलग करने की कोशिश कर रहे हैं, कह रहे हैं जो नैम था उसका एक ऑब्जेक्टिव था कि किसी भी गुट में शामिल नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जब हम आर, यहाँ पे मैं कलर चेंज कर रहा हूं, आर मीन्स रसिया, अब तो इसी का पार्ट पार्ट बन गया ना ब्रिक्स का, तो ये तो हम सेकेंड सेकेंड वर्ड का जो कि पार्ट था। अब दूसरा चीज, क्यों? क्योंकि इंडिया भी तो इसका पार्ट है ब्रिक्स का, तो कैसे ये जो है कि नैम और ब्रिक का फॉलोवर हो सकता है, मतलब ये अलग है। अब जो सिनेरियो है तब के सिनेरियो से बिल्कुल अलग है। दूसरी चीज, जो इंडिया है अब जो है कि यूएसए के साथ अच्छी खासी जो कि दोस्ती है। एग्जाम्पल के लिए बताते हैं क्वाड, जो एक चार कंट्री का ग्रुप है, इसमें Japan, Australia, India, United State of America. इसके बाद ये कह रहे हैं, इनका जो कहने का एसेंस मैं जो समझाऊं, इनका कहीं ना कहीं ये कहने का मतलब है कि जो ब्रिक्स में चाइना प्लस रसिया, चाइना और रसिया का कहीं ना कहीं ये एक ऐसा ऑब्जेक्टिव है दोस्तों, ऐसा एक सेकेंड थोड़ा सा ऐसा ऑब्जेक्टिव निकला सोचने में आ रहा है कि ये जो थर्ड वर्ल्ड है, थर्ड वर्ल्ड या फिर डेवलपिंग कंट्री है, उनको कैप्चर करना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? कैप्चर करना चाहते हैं। कैसे, ये आप समझिए अब यहाँ पे कैसे ये जो कि कैप्चर करना चाहते हैं। इनका कहना है ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसमें ब्रिक्स के तो मेंबर हैं ही हैं, प्लस एक वर्ड और यूज किया जाता है ब्रिक्स, ब्रिक्स प्लस मतलब एक सेकेंड, ब्रिक्स प्लस का मतलब ये ब्रिक्स के पांच कंट्री और हैं, और भी कंट्री आ रहे हैं, जैसे अफ्रीका, अफ्रीकन यूनियन, हमने सुबह में डिस्कस किया था अपने लेक्चर में कि ये 55 ग्रुप्स ऑफ द कंट्री का एक ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बाद ये भी कह रहे हैं, एक तो यहां से कैप्चर करना चाहते हैं पूरे अफ्रीका कॉन्टिनेंट को, दूसरा आसियान, आसियान, और तीसरा बोल सकते हो सार्क।
और लास्ट में एससीओ। अब आते हैं, अब बात कैसे इसको कैलकुलेट करिए। आसियान में टेन कंट्री हैं, आसियान रीजन में हालांकि चाइना तो पार्ट नहीं है, बट इसका कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस जो है कि साउथ ईस्ट एशिया में ज़्यादा है। सार्क एक ऐसा ग्रुप है, South Asia Association regional group है, जिसमें इंडिया प्लस पाकिस्तान भी इसका मेंबर है, लेकिन ये अब इररिलेवेंट हो गया। लेकिन चाइना इसमें से पाकिस्तान को अपने कब्जे या फिर अपने खेमे में ले लिया है। पाकिस्तान हमेशा चाइना की सुनता है। अब आते हैं एससीओ। एससीओ में इंडिया है, पाकिस्तान भी है, चाइना भी है, इसके बाद रसिया भी है, और भी कंट्री है। लेकिन यहाँ पे जो एससीओ से है, इसमें इंडिया और चाइना के बीच में टसल देखने को मिलती है, और इसमें कहीं ना कहीं रसिया इंडिया की तरफ से और चाइना पाकिस्तान की तरफ से बैलेंस इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहा है। Is that clear? तो जो आर्टिकल में दोस्त बोला जा रहा है यहाँ पे सी राजा मोहन सर के द्वारा, एक सेकेंड मैं थोड़ा सा यहाँ पे देखता हूँ, एक सेकेंड, ठीक है। जो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, ये यही चीज कह रहे हैं कि जो आप यहाँ पे देख रहे हो, एक सेकेंड, अब लगता है इसको लेके चलना पड़ेगा कहीं और ही, और यहाँ पे मुश्किल है कि हम डिस्कस कर पाएँ, ठीक है। एक सेकेंड, थोड़ा सा अब हमें टाइम दीजिए, ठीक है। अभी मैं इसको लाता हूँ इस साइड, ठीक है, अब यहाँ पे लाता हूँ। अब इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं, ओके। यही अच्छा होता है जब बड़े प्लेटफॉर्म पे आकर के चीज़ों को एक्सप्रेस करने की कोशिश करिए तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। हमने बैकग्राउंड बता दिया। अब ये कह रहे हैं कि अभी जो मीटिंग हो रही है नॉर्थ ग्लोबल और साउथ ग्लोबल की बात कर रहे हैं, इसके बाद नैम के रिलेवेंट वेस्ट एशिया रिवल की बात कर रहे हैं। तो मतलब जो मैंने बैकग्राउंड समझाने की कोशिश किया, अगर आपसे क्वेश्चन अगर पूछा जाए मेंस में या पर्सनालिटी टेस्ट में आपसे इंटरव्यू में, तो आप ये कह सकते हो कि ये तो डिपेंड करता है कि सिनेरियो वर्ल्ड की किस तरह से चेंज हो रही हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंस है, और हमें जो भी करना होता है अपने नेशनल इंटरेस्ट को ख्याल में रखते हुए, नैम का इम्पोर्टेंस है या नहीं वो चीज़ नहीं कर सकते, लेकिन इतना ज़रूर है कि जो न्यू रखी गई थी हम उसी को अभी कहीं ना कहीं बेस बनाते हैं। लेकिन जो आर्टिकल में कहने की कोशिश यही कर रहे हैं कि कैप्चरिंग third world by the Russia and China के थ्रू। ठीक है, तो ये हमने जो डिस्कस किया कि हमें बेसिक आइडिया होनी चाहिए बैकग्राउंड के साथ कि कहाँ से थर्ड वर्ल्ड, सेकेंड वर्ल्ड और जो कि फर्स्ट वर्ल्ड निकला, फिर global south क्या होते हैं, नॉर्दर्न जो कि साउदर्न ग्लोबल क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश किया। Is that clear? और तो इस लेक्चर में फ्रेंड्स बस इतना ही डिस्कस करूंगा। तब तक के लिए thank you, thank you very much discussion.